जय महाकाल, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं। जी हाँ, आज का मेरा वीडियो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को पता होना चाहिए 2024 में एक बहुत ही अच्छी रिक्रूटमेंट आप लोग के लिए निकल के आई हुई है, जिसके की ऑनलाइन अप्लाई यहाँ पे चल रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इंडियन रेलवे में RPF की जो आप लोग की रिक्रूटमेंट आई हुई है, कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव और सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सब इंस्पेक्टर और इसी प्रकार से कांस्टेबल। फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट 14 मई 2024 है। नोटिफिकेशन के माध्यम से पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कराई है। ऑनलाइन अप्लाई का वीडियो भी मैंने काफी पहले ही आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया था। तो कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव के लिए फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट 14 मई 2024 है। इसी प्रकार से सब इंस्पेक्टर एग्जीक्यूटिव के लिए भी आप लोग की फॉर्म अप्लाई की लास्ट डेट 14 मई 2024 है। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है, अब समय नहीं है आप लोग के पास। यदि आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो आप लोगों को फॉर्म अप्लाई करना है। जी हाँ, आज ही आप लोग फॉर्म को अप्लाई करेंगे। 14 मई आप लोगों की लास्ट डेट है। और यदि फॉर्म में किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हुई है तो 15 मई 2024 से आप लोगों का प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। जी हाँ, फॉर्म सबमिट करने के बाद यानी कि फॉर्म अप्लाई करने के बाद ही आप लोग करेक्शन कर सकेंगे। ध्यान रखिएगा, पहले आप लोग को फॉर्म को भरना ही होगा और एक पोस्ट के लिए दो फॉर्म आप लोग नहीं भर सकते हैं, इस चीज का भी आप लोग ध्यान रखेंगे। तो वीडियो आप लोगों के लिए ही बनाया है क्योंकि काफी कैंडिडेट हैं जो कि लास्ट डेट का वेट करते हैं या फिर कहीं जॉब कर रहे होते हैं कि लास्ट में फॉर्म को अप्लाई करेंगे, तो वो समय अब आ चुका है। इसके बाद अब आप लोग को समय नहीं मिलेगा, तो फॉर्म को अप्लाई कीजिए। दोनों ही वैकेंसियों के लिए आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Means constable executive, sub inspector executive दोनों के लिए आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन दोनों के लिए आप लोग को अलग अलग फॉर्म अप्लाई करना होगा, इस चीज का ध्यान रखिएगा। तो समय नहीं है, जी आप समय नहीं है आप लोग के पास। कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव आप लोग देखेंगे 4208 वैकेंसी है। मेल फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। एज में आप लोग को बड़ा बेनिफिट मिला हुआ है। ऐसी रिक्रूटमेंट अब आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। जी हाँ, 3 साल का बेनिफिट यहाँ पे आप लोग को इस रिक्रूटमेंट में दिया गया है। 18 से 28 साल आप लोग की एज है जनरल वालों की। 1/7/2024 से आप लोग की एज काउंट हो रही है यदि आप लोगों ने कांस्टेबल के लिए अप्लाई किया। इसी प्रकार से सब इंस्पेक्टर के लिए 452 वैकेंसी है। एज आप लोग की 20 से 28 साल जनरल वालों की, ओबीसी को 3 साल का, एससी एसटी को 5 साल का बेनिफिट यहाँ पे मिलेगा ही मिलेगा। और 1/7/2024 से ही आप लोग की एज काउंट हो रही है। और सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए भी 3 साल का बेनिफिट यहाँ पे दिया गया है। तो मैंने आप लोग को पहले ही क्लियर कर दिया है, अब ऐसी रिक्रूटमेंट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। तो ये लास्ट चांस है आप लोग के पास। जी हाँ, एज में जो बेनिफिट आप लोग को मिल रहा है इसका फायदा उठाइए, फॉर्म को अप्लाई कीजिए।
और अलग अलग आप लोग दोनों ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं यदि आप लोग एलिजिबल हैं। लेकिन किसी एक पोस्ट पे आप लोग किसी टेक्निक से, किसी तरीके से आप लोग दो फॉर्म मत अप्लाई कीजिएगा, यानी कांस्टेबल कांस्टेबल के लिए एक और सब इंस्पेक्टर के लिए आप लोग एक ही फॉर्म अप्लाई कीजिएगा। चलिए, और इसके अलावा आप लोग को कुछ जानकारियां दी गई हैं, जैसे कि एज में मैंने आप लोग को बता दिया है 3 साल का बेनिफिट है। सबसे पहले आप लोग को क्रिएट अकाउंट, देखिए ऑनलाइन अप्लाई का वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं, पूरी जानकारी मिल जाएगी। लिंक आप लोग को दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करना है। यदि रेलवे की वेबसाइट पे अभी तक आप लोगों ने अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग को अकाउंट क्रिएट करना है। अप्लाई वाले बटन पे क्रिएट अकाउंट पे आप लोग क्लिक करेंगे। ओके करने के बाद आप लोग को अकाउंट क्रिएट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। जी हाँ, इसमें कोई चेंजेस आप लोग नहीं कर सकते हैं। मैं आप लोग को बता दूं, जी हाँ, यदि आप लोग अभी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो फॉर्म को बहुत ही ध्यान से आप लोग भरिए। जो आप लोग का ये अकाउंट वाला पेज है इसमें कोई करेक्शन आप लोग नहीं कर सकते हैं। नेशनलिटी और इसके अलावा अदर जो चीजें आप लोग की आगे आएंगी फॉर्म अप्लाई में वो आप लोग करेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अकाउंट में कोई करेक्शन नहीं कर सकते। मीन्स आप लोग की नेशनलिटी जो है वो रहेगी, उसे आप लोग चेंज नहीं कर सकते। आपका अपना नाम को दोबारा से टाइप कीजिए, नाम यदि चेंज किया है तो यस करके आप लोग उसकी डिटेल देंगे। डेट ऑफ बर्थ जो कि 10th के सर्टिफिकेट के अनुसार है उसकी एंट्री करने के बाद दोबारा से यहाँ पे मैनुअली एंट्री करेंगे। इसके अलावा जेंडर मेल फीमेल जो भी है उसे दोबारा से यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद फादर नेम जो भी है आप लोग का, ठीक है, वो भी आप लोग 10th के सर्टिफिकेट के अनुसार ही लिखेंगे। फिर दोबारा से फादर नेम की एंट्री, मदर नेम की एंट्री, इसके बाद मदर नेम की दोबारा से एंट्री, आधार कार्ड डाल करके you verify using Aadhaar card आप लोग यहाँ पे करेंगे, आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करेंगे। इसके अलावा आप लोग ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डाल के जनरेट ईमेल OTP पे क्लिक करेंगे। OTP आप लोग को वेरीफाई करना होगा, OTP आप लोग के जो है मेल पे आया होगा, ठीक है। इसी प्रकार से मोबाइल नंबर डालने के बाद जनरेट मोबाइल OTP पे क्लिक करेंगे, OTP आप लोग के मोबाइल नंबर पे आएगा, एंट्री करेंगे, दोनों ही चीजें वेरीफाई हो जाएंगी। इसके बाद आप लोग एक पासवर्ड क्रिएट करेंगे। जी हाँ, पासवर्ड क्रिएट करके सेम पासवर्ड आप लोग दोबारा से यहाँ पे एंट्री करेंगे। पासवर्ड में आप लोग का यहाँ पे capital letter, small letter, special character और नंबर यानी कि 1 2 3 4 यहाँ पे जरूर होना चाहिए। स्पेशल कैरेक्टर्स का मतलब यहाँ पे @ हैश वगैरह होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग मिला जुला पासवर्ड बनाएंगे और इसके बाद जो कैप्चा दिया है डाल करके क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करेंगे, अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई वाला पेज आप लोग का ओपन हो जाएगा। जी हाँ, फिर आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोग को क्लियर कर दूं, फॉर्म में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है आप लोग के सिग्नेचर और फोटो। जी हाँ, सिग्नेचर और फोटो का आप लोग ध्यान रखेंगे। फोटो आप लोग बिल्कुल साफ सुथरा फोटो होना चाहिए, जिस साइज में मांगा गया है, जितने केबी का वैसा फोटो आप लोग का होना चाहिए। फ्रंट से आप लोग का फोटो होना चाहिए, साइड का फोटो नहीं होना चाहिए। कैप और गूगल आप लोगों ने ना रखा, जी हाँ, कैप और चश्मा वगैरह आप लोगों ने ना पहना हो, धुंधला फोटो आप लोग का नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से फोटो अपलोड करेंगे। सिग्नेचर की जानकारी भी मैंने आप लोग को दे दी है। सिग्नेचर रनिंग स्क्रिप्ट में करेंगे, जी हाँ, रनिंग हैंड में आप लोग करेंगे। अलग अलग आप लोग जो है नाम नहीं लिखेंगे, जैसे कि एम अलग, यू के कैपिटल लेटर वगैरह में आप लोग नहीं लिखेंगे, साफ साफ आप लोग को क्लियर किया गया, ठीक है। तो रनिंग स्क्रिप्ट में आप लोग लिखेंगे, हिंदी में कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रनिंग हैंड में आप लोग का होना चाहिए, इस चीज का आप लोग ध्यान रखेंगे। तो बिल्कुल फॉर्म को अप्लाई कीजिए। अभी भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, क्योंकि अब समय आप लोग के पास नहीं है, नहीं है, नहीं है। टेलीग्राम का लिंक दिया, आप लोग उससे जुड़िए। और फॉर्म में किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हुई है तो वेट कीजिए आप लोग। जी हाँ, 15 मई 2024 का आप लोग करेक्शन कर सकेंगे। जी हाँ, पूरी तरीके से आप लोग करेक्शन कर सकेंगे। और इसके अलावा स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, इसके साथ साथ अब आप लोग जो है रिटन एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। क्यों? सबसे पहले आप लोग का यहाँ पे रिटन एग्जाम होने वाला है, कंप्यूटर बेस्ड आप लोग का रिटन एग्जाम है। इसके बाद आप लोग का जो है फिजिकल होने वाला है। 10 गुना कैंडिडेट यहाँ पे फिजिकल के लिए पास किए जाएंगे। इसके बाद फिर आप लोग का मेडिकल होते हुए फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। जी हाँ, पूरी पूरी जानकारी मैंने आप लोग को प्रोवाइड कर दी है। और इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10th class pass है तो आप लोग यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं कांस्टेबल की पोस्ट के लिए। और इसी प्रकार से सब इंस्पेक्टर के लिए यदि आप लोग ग्रेजुएट हैं तो फॉर्म को अप्लाई करें हैं। ग्रेजुएट का मतलब BA, BSc, BCom, BE, BTech। और यहाँ पे फीस आप लोग की लगने वाली है, फिर चाहे कांस्टेबल के लिए भरे चाहे सब इंस्पेक्टर के लिए, फॉर्म अलग अलग भरना है, फीस आप लोग को अलग अलग सबमिट होगी। यहाँ पे सभी कैंडिडेट जो कि SC, ST, ex serviceman, female, minorities और EBC को छोड़ करके 500 रुपए आप लोग की फीस लगने वाली है। यानी कि जनरल, OBC, male candidate यहाँ पे 500 रुपए, SC, ST, ex serviceman, female, minorities, EBC वालों को यहाँ पे 250 रुपए, EWS वालों के भी 500 रुपए यहाँ पे लगने वाले। तो इस प्रकार से आप लोग की फीस है, फीस आप लोग की रिफंड भी होगी। पूरी जानकारी आप लोग को दी गई है, तो फॉर्म को अप्लाई कीजिए। जी हाँ, मिलते हैं इसी प्रकार से नेक्स्ट टाइम पर। जाने से पहले आप लोगों से एक चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव आप लोग लाते रहो। Thank you, next time.